उपभोक्ता दिवस, जागो ग्राहक जागो, अपना हक मांगो। आज के भौतिकवादी परिवेश में उपभोक्ता बाज़ार के विकास के साथ ही उद्यमियों या व्यापारियों द्वारा अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए न केवल उपभोक्ता के हितों की अनदेखी की जा रही है, बल्कि उसे ठगने का प्रयास भी किया जाने लगा है। ऐसे में नीति निर्धारकों द्वारा उपभोक्ता के संरक्षण के लिए उपभोक्ता संरक्षण कानून का गठन किया, ताकि उद्यमियों या व्यापारियों द्वारा उपभोक्ता के हितों की अनदेखी न की जा सके। यह किसी देश में नहीं, बल्कि संसार में अनेक देशों द्वारा लागू की गई व्यवस्था है। उपभोक्ता अपने अधिकारों के प्रति जागरूक हो, इसलिए प्रतिवर्ष 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। उपभोक्ता संरक्षण कानून जनहित का एक सार्थक प्रयास है। इसका निर्माण उपभोक्ताओं के हितों की रक्षा के लिए, उन्हें जागरूक करने के लिए और उन्हें न्याय दिलाने के लिए बनाया गया एक कानून है। सुई से लेकर हवाई जहाज़ तक, होटल से लेकर हॉस्पिटल तक, गलत विज्ञापन या जनता को भ्रमित करने वाले विज्ञापन, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण व इंश्योरेंस सेक्टर सहित तमाम क्षेत्र उपभोक्ता फोरम की परिधि में आते हैं। कोई भी व्यक्ति अगर उसके साथ गलत हुआ है तो उपभोक्ता फोरम में अपने साथ हुए ठगी की शिकायत कर सकता है। उपभोक्ता फोरम में किसी भी तरह के मुकदमे का निपटारा नियमतः नब्बे दिनों के अंदर करने का प्रावधान है। उपभोक्ता संरक्षण कानून की स्थापना अमेरिका में हुई थी। वहाँ के तत्कालीन राष्ट्रपति कैनेडी चाहते थे कि उपभोक्ता अपने हितों के प्रति जागरूक हो। इसके लिए 15 मार्च उन्नीस सौ बासठ को उन्होंने उपभोक्ता के अधिकारों को बिल ऑफ़ राइट्स में सम्मिलित करने की घोषणा की और उपभोक्ता सुरक्षा आयोग का गठन किया। उपभोक्ताओं को यह अधिकार क्रमशः सुरक्षा, सूचना, चयन एवं सुनवाई के संबंध में दिए गए थे। तभी से प्रतिवर्ष 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। अमेरिका के बाद ब्रिटेन ने भी 1973 में उचित व्यापार अधिनियम पारित किया। इसके बाद संयुक्त राष्ट्र संघ ने उपभोक्ता के अधिकारों में तीन अतिरिक्त अधिकार, क्रमशः क्षतिपूर्ति का अधिकार, उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार एवं स्वास्थ्य पर्यावरण का अधिकार इस श्रृंखला में सम्मिलित कर दिया। उपभोक्ता के हितों की रक्षा के लिए एक और महत्वपूर्ण कदम था। फलस्वरूप संयुक्त राज्य अमेरिका, यूरोपीय संघ तथा कई अन्य विकसित देशों ने उपभोक्ता हितों के संरक्षण के लिए दिशा निर्देश जारी किए। विकसित राष्ट्रों ने उपभोक्ता संरक्षण कानून की स्थापना कर जागरूकता का परिचय दिया। इसी क्रम में विकासशील देशों ने भी उपभोक्ता के हितों की रक्षा के लिए उपभोक्ता संरक्षण कानून की व्यवस्था लागू की, जिसका प्रत्यक्ष प्रमाण है विश्व भर में प्रतिवर्ष 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता दिवस का आयोजन।
24 दिसंबर 1986 में भारतीय संसद द्वारा उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम पारित किया गया। यह कानून जम्मू और कश्मीर को छोड़कर संपूर्ण देश में लागू किया गया। इसका उद्देश्य देश में उपभोक्ता के हितों की सुरक्षा और संरक्षण प्रदान करना है। चूँकि 24 दिसंबर को उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम पारित हुआ था, इसलिए भारत सरकार ने 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के रूप में घोषित किया। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 के प्रावधानों के अंतर्गत उपभोक्ता संरक्षण परिषद का गठन किया गया। सबसे पहले राष्ट्रीय स्तर पर केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद की स्थापना दिल्ली में की गई। भारत में बढ़ते बाजारवाद के दौर में बेशक उपभोक्ता संस्कृति में बढ़ोतरी हुई है, लेकिन अभी भी उपभोक्ताओं में जागरूकता की कमी है। वस्तुओं में मिलावट, दूसरों को धोखा देकर अपना उल्लू सीधा करना, व्यापारियों द्वारा अधिकाधिक मुनाफा कमाने के लिए अनैतिक तरीकों को अपनाकर ठगना और भ्रामक एवं मिथ्या विज्ञापनों द्वारा लोगों को बेवकूफ़ बनाने की प्रवृत्ति बहुत बढ़ गई है। ऐसे में उपभोक्ताओं को अनेक दिक्कतों व परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण परिषद के इकाइयों की सदस्य संख्या 150 होती है। ये सदस्य वित्त, राजनीति, व्यापार, उद्योग, कृषि, लेखांकन आदि क्षेत्रों से चयनित होते हैं और उपभोक्ता संबंधी मामलों के विशेषज्ञ होते हैं। परिषद का कार्यकाल तीन वर्ष का होता है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम को उपभोक्ता के लिए और अधिक सरल तथा सुगम बनाने के लिए उन्नीस सौ तिरानवे व 2002 में महत्वपूर्ण संशोधन किए गए। इस संशोधित अधिनियम को 15 मार्च 2003 से लागू कर दिया गया, क्योंकि भारत के राष्ट्रपति ने 24 दिसंबर 1986 के दिन उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम को स्वीकारा था। इसीलिए भारत में 24 दिसंबर 2000 से राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। उपभोक्ता संरक्षण परिषद का मूल उद्देश्य उपभोक्ता के अधिकारों का संरक्षण एवं संवर्धन हेतु सरकार को समय समय पर परामर्श देना है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम तीन स्तरों पर अर्धन्यायिक अभिकरणों के द्वारा जनता के हितों के लिए कार्य करता है, जिसमें पहला जिला मंच, दूसरा राज्य आयोग, तीसरा राष्ट्रीय आयोग। इनका उद्देश्य उपभोक्ता के हित में त्वरित व सस्ता न्याय प्रदान करना है। इसकी सबसे बड़ी विशेषता यह है कि इससे समय व पैसे दोनों की बचत होती है और उपभोक्ता को व्यर्थ में इधर-उधर नहीं भटकना पड़ता। जिला मंच का गठन राज्य सरकार द्वारा अधिसूचना जारी कर प्रत्येक राज्य में किया जाता है। जिले में इनकी इकाई एक या एक से अधिक भी हो सकती है। जिला उपभोक्ता मंच पांच लाख रुपए तक की लागत वाली क्षतिपूर्ति के लिए मामलों की सुनवाई करता है। यहाँ सुनवाई करने के लिए आपको किसी भी प्रकार का शुल्क नहीं देना होता।
दूसरा अर्ध न्यायिक अभिकरण राज्य आयोग होता है। इसका अध्यक्ष उच्च न्यायालय का न्यायाधीश होता है। न्यायाधीश के अतिरिक्त एक महिला सदस्य तथा दो अन्य सदस्यों की नियुक्ति की जाती है। राज्य उपभोक्ता आयोग पाँच लाख से बीस लाख तक की लागत वाली सेवाओं तथा क्षतिपूर्ति के मामलों की सुनवाई कर सकता है। तीसरी और अंतिम संस्था राष्ट्रीय उपभोक्ता आयोग। इसका गठन केंद्रीय सरकार द्वारा नई दिल्ली में उच्चतम न्यायालय के किसी न्यायाधीश की अध्यक्षता में किया जाता है। इसके अंतर्गत 20 लाख रुपए से अधिक तक की लागत वाली सेवाओं तथा क्षतिपूर्ति के मामलों की सुनवाई की जाती है। जागरूकता ही उपभोक्ता का हथियार। भारत में उपभोक्ता संरक्षण कानून 1986 के अंतर्गत सुई से लेकर हवाई जहाज़ तक सभी उपभोक्ता कानून की परिधि में आते हैं। जो उपभोक्ता अपने अधिकार के प्रति जागरूक हैं, उन्हें जागो ग्राहक जागो का नारा न्याय दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। लेकिन अभी भी बहुत से ऐसे उपभोक्ता हैं जो यह अनुभव तो करते हैं कि उन्हें लूटा जा रहा है अथवा उनके अधिकारों का हनन हो रहा है, लेकिन जानकारी के अभाव में आयोग तक पहुँचने से कतराते हैं। कई लोगों को लगता है कि सामान्य मुकदमों की तरह यहाँ पर भी पैसे और समय की बर्बादी होगी तो यह सोच गलत है। ऐसी सोच रखने वालों के लिए ही विश्व उपभोक्ता संरक्षण दिवस के आयोजन के द्वारा उपभोक्ता को जागरूक करने का प्रयास किया जाता है। अगर आप अपने अधिकारों के प्रति जागरूक हैं तो आपको न्याय और हर्जाना दिलाने में उपभोक्ता फोरम पूरी मदद करेगा। यदि किसी उत्पाद को खरीदने के बाद आप उससे असंतुष्ट हैं और आप अपना मूल्य हर्जाने के तौर पर वसूलना चाहते हैं तो उपभोक्ता फोरम में शिकायत करके हर्जाने की मांग कर सकते हैं। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 के अंतर्गत उपभोक्ता अपने अधिकारों के लिए उपभोक्ता फोरम में शिकायत कर सकता है। इसके लिए बस आपको अपने अधिकारों के प्रति जागरूक होने की ज़रूरत है। अगर जागरूक हो उपभोक्ता तो नहीं होगी कोई समस्या। इसीलिए हर उपभोक्ता को अपने अधिकारों एवं कर्तव्यों के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। क्या है उपभोक्ता के अधिकार? आपको हर सामान की खरीद की रसीद लेने का अधिकार, चुनने का अधिकार, आपको अपनी सुविधानुसार सामान का चयन करने का अधिकार, पैकिंग वाली वस्तुओं का मूल्य उस पर प्रिंटेड होना चाहिए। यदि उस वस्तु पर अधिक से मूल्य का स्टिकर लगाया गया है तो आपको इसकी शिकायत करने का अधिकार है। सामान अथवा सेवाओं की गुणवत्ता, मात्रा, क्षमता, शुद्धता, स्तर और मूल्य की जानकारी रखने का अधिकार, सूचना पाने का अधिकार। आपको खरीदे गए सामान अथवा सेवाओं के संबंध में सूचना पाने का पूरा अधिकार है। उपभोक्ता फोरम में आप निम्न खाद्य पदार्थों में मिलावट की भी शिकायत कर सकते हैं।
दूध से मलाई निकालकर बेचने पर, गलत विज्ञापनों के द्वारा गुमराह करने पर, मूल्य से अधिक एमआरपी का निर्धारण करने पर, गारंटी और वारंटी की शर्तों को पूरा न करने पर, त्रुटिपूर्ण सामग्री वाली वस्तुओं की आपूर्ति करने पर, पैकेट द्वारा दी गई जानकारी से अलग वस्तु पैकेट के अंदर होने पर, उपभोक्ता हेल्पलाइन पर कर सकते हैं शिकायत। उपभोक्ताओं की मदद के लिए केंद्र और राज्य स्तर पर दो हेल्पलाइन संचालित की गई हैं। आप अपनी समस्याओं की शिकायत इन हेल्पलाइन नंबरों के द्वारा भी कर सकते हैं। राष्ट्रीय स्तर पर शिकायत दर्ज कराने के लिए हेल्पलाइन नंबर है one eight double zero one one four triple zero. इस नंबर पर फोन करके आप कोई जानकारी दे सकते हैं, सुझाव या फिर अपनी शिकायत के लिए मार्गदर्शन प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही nine one eight one three zero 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 nine eight zero nine पर एसएमएस भेजकर भी सहायता प्राप्त कर सकते हैं। क्या है उपभोक्ता के कर्तव्य? किसी भी सामान की खरीदी करते समय सावधानी बरतना आपका कर्तव्य है। विभिन्न आधारभूत पहलुओं जैसे वस्तु की MRP, hallmark, ISI mark, expiry date आदि के बारे में जानकारी रखना आपका कर्तव्य है। मिलावटी खाद्य पदार्थों के खिलाफ आवाज उठाना आपका कर्तव्य है। सबसे अहम और महत्वपूर्ण, आपका अपने अधिकारों के प्रति जागरूक होना आपका कर्तव्य है। अधिकारों के प्रति जागरूक होना बहुत जरूरी। ख्याल रखें, वर्तमान में धोखा देकर अपना उल्लू सीधा करने वालों की कमी नहीं है, इसीलिए आपको अपने अधिकारों के प्रति जागरूक होना जरूरी है। आपकी जागरूकता पर ही सब कुछ निर्भर करता है। कई बार लोग सामान तो खरीद लेते हैं, पर दुकानदार से रसीद लेना जरूरी नहीं समझते। बाद में इसी की वजह से दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इसीलिए जब भी आप कोई भी महत्वपूर्ण खरीदारी करें तो उसकी रसीद जरूर लें। अगर आप जागरूक होकर इन छोटी-छोटी बातों का ख्याल रखेंगे तो आप असुविधाओं से सुरक्षित रहेंगे।
यदि आप अपना टैलेंट BANJARA BEATS के साथ शेयर करना चाहते हैं तो दो से तीन मिनट का वीडियो हॉरिजॉन्टल में बनाकर इन नंबरों पर भेजें।